Hello guys, welcome back to our channel college tutor. So आज की वीडियो में हम कुछ चैप्टर, कुछ यूनिट, कुछ कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ने वाले, बट आज की वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उन सभी के लिए जिन्होंने अब तक सब यूनिट कवर नहीं करी हैं। ठीक है सर, क्यों? इसमें हम बात करेंगे स्ट्रेटजी की, कि हम पेपर अटेम्प्ट कैसे करें। सर हमको डर लग रहा है कि हमने सारे यूनिट कवर नहीं करी तो हम पास हो पाएंगे या फिर नहीं। सो एक बात समझो, इसमें आ-, इस वीडियो में आपके कौन-कौन से क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि सर पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है ये बता दो। क्या हम 90 मिनट में सारा पेपर अटेम्प्ट कर पाएंगे? हमको हर एक क्वेश्चन को कितने मिनट देने चाहिए, हमको कितने पेज भरने चाहिए, ठीक है, इन सब की, इन सभी क्वेश्चंस का आपको इस वीडियो में आंसर मिल जाएगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात ध्यान में रखना कि सबसे बड़े कॉम्पिटिटर आप अपने खुद हैं। सो अपने आप को हराने का प्रयास करते रहें। अभी इस टाइम पे क्या हो रहा, क्या हो रहा होगा, कुछ बच्चे होंगे कबूतर और कुछ बच्चे होंगे चील। सर ये क्या बोल दिया आपने? कबूतर की तरह कुछ बच्चे फड़फड़ा रहे होंगे कि भाई अब कैसे करना है, क्या करना है, और कुछ बच्चे होंगे चील जो एक बैलेंस लेके चल रहे होंगे इस टाइम पे भी। ठीक है, सो उन कबूतरों को मैं आपको चील बनाने आया हूं। Please don't take it in a wrong way. ठीक है, सो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि सर लेवल ऑफ डिफिकल्टीज आपकी इंक्रीज हुई है या फिर डिक्रीज हुई है। ठीक है सर, ये हमारे लिए हार्ड तो नहीं बन गया पेपर? सो बच्चों ये आपके लिए पेपर हार्ड नहीं बना है। कैसे? अगर आपकी थ्री यूनिट, थ्री और थ्री पॉइंट फाइव यूनिट भी अगर आपकी कवर है हर एक सब्जेक्ट की, तो you are good to go. Sir कैसे, हमने तो पांच यूनिट पढ़ी नहीं है, कॉन्सेप्ट छूट जाएगा। अब एक बात समझो कि साढ़े सात के दो क्वेश्चन आएंगे, हाँ या ना? हाँ जी सर। पंद्रह मार्क्स के एक क्वेश्चन आएगा, हाँ या ना? हाँ जी सर। साढ़े बाईस के दो क्वेश्चन आएंगे, हाँ या ना? हाँ जी सर। तो इनको कवर कैसे करना है ये तो बता दो। ठीक है, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि इसको कवर कैसे करेंगे नाइन्टी मिनट्स में। अब एक बात समझो, साढ़े सात के सेक्शन में आपको पांच क्वेश्चन गिवन होंगे, ठीक है, पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन में आपको तीन क्वेश्चन गिवन होंगे, ठीक है, साढ़े बाईस के में आपको पांच क्वेश्चन गिवन होंगे, हाँ या ना? सर हमको नहीं पता, वो हम जब देखेंगे जब बताएंगे, तो मैं बता रहा हूं आपको। ठीक है, उसमें ऊपर लिखा हुआ है कि आपको साढ़े सात में हंड्रेड वर्ड की लिमिट है, ठीक है, पंद्रह नंबर में आपकी दो सौ वर्ड की लिमिट है, तो आप इससे ज्यादा लिखो ही, लिखोगे ही क्यों, ये बता दो। सर हमको पेज भरने हैं। पेज क्या भाई, तुम साढ़े सात में पहले हद से हद तीन पेज भरते होंगे, इस बार आपको वन पॉइंट फाइव पेज भरने हैं, बस इससे ऊपर नहीं जाना।
सर कैसे? अगर क्वेश्चन आया है व्हाट इज एंटरप्रेन्योर, उसमें क्या करना है मैं आपको तीनों में बताता हूं, ठीक है। उसमें क्या करना है, सबसे पहले साढ़े सात नंबर पे आते हैं व्हाट इज एंटरप्रेन्योर, उसकी proper definition according to author, उसका अपने हिसाब से मीनिंग और उसके तीन करेक्टर, जो उसके करेक्टर हैं वो उसके तीन पॉइंट, बस पॉइंट लिखने हैं, एक्सप्लेन नहीं करना। साढ़े सात आपके नंबर पक्के, साढ़े सात में जितना भी उसका बेस, उनका बेस नंबर होगा उतना आपके पक्के हैं, ठीक है। सर ऐसे कैसे? अब एक बात जानो कि पहले जो हम, पहले हम तीन नंबर में जो लिखते थे वो अब हमको साढ़े सात में लिखना है, ठीक है। सर इसका मतलब तीन नंबर में पहले हम एक डेफिनेशन लिखते थे और उसका मीनिंग लिखते थे, बस हाँ या ना, इससे ऊपर तो कोई नहीं लिखता होगा। हाँ जी सर इतना ही करते थे। इसमें क्या करना है, बस एक दो तीन करेक्टर और जोड़ दो, आपके साढ़े सात मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो गया, ठीक है। वर्ड लिमिट सौ है, अगर आप सौ सौ पर लिखते हो उस, उसके मार्क्स आपको नहीं मिलते, ये जान लो। सीसीएस पेज भरना मानता है, आई एग्री, बट वो स्टार्टिंग के पेज ही पढ़ता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी, ठीक है। वो बस आपके स्टार्टिंग का कंटेंट पढ़ता है और आगे पेज नहीं पढ़ता। बात समझ में आ गई? हाँ जी सर आ गई। अभी जो आपकी फर्स्ट जो स्टार्टिंग पेज होगा उसमें आपको क्या करना है, अच्छी राइटिंग लिखनी है, प्रॉपर डेफिनेशन लिखनी है, कंटेंट आपका अच्छा होना चाहिए, बस ये बात ध्यान रख लो। क्वेश्चन आंसर्स लिखने के स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग के फर्स्ट पेज में स्पेशली, ठीक है। ये हो गया साढ़े सात का। अब आते हैं पंद्रह मार्क्स के में। पंद्रह मार्क्स के में आपके तीन क्वेश्चन, तीन क्वेश्चंस के बनोगे जिसमें से हमको एक करने हैं, ठीक है। सेम क्वेश्चन पूछता हूं मैं कि व्हाट इज Entrepreneurship, इसमें क्या करना है, प्रॉपर डेफिनेशन जैसे मैंने बताई थी साढ़े सात वाले में, देन अपने हिसाब से मीनिंग। इसके बाद इसके जो मैंने करेक्टर तीन बताए थे ना, इसमें, इसमें क्या करना है, सारे करेक्टर के पॉइंट लिख देना, जितने भी आठ दस बारह जितने भी तुम्हें याद आए सारे पॉइंट लिख देना और इसमें से पांच या छह एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। पंद्रह मार्क्स का आंसर आपका तैयार हो गया। इसमें आपके दो सौ वर्ड्स की लिमिट है, तो सेम इसके साथ भी है कि आप इसमें चार से पांच पेज मत भर के आ जाना, इसमें हद से हद आपको तीन पेज भरने हैं, इससे ऊपर मत जाना, कुछ फायदा नहीं होगा, ठीक है। स्टार्टिंग के पेज पर कंटेंट अच्छा, उसके बाद जो मर्जी वो करो, बस कंटेंट ठीक रखना, ज्यादा मत बिगाड़ देना, गाने वाने मत लिख के आ जाना, ठीक है। अभी तीसरा क्वेश्चन पे आते हैं साढ़े बाईस के में। साढ़े बाईस के में एक बात जानो कि आपके पास डेढ़ घंटा है और सीसीएस नहीं चाहता कि आप बत्तीस पेज भरो, वो फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। सीसीएस नहीं चाहता कि आप बत्तीस पेज भरो, ठीक है। इस फॉर्मेट के हिसाब से आपके मैक्सिमम टू मैक्सिमम बाईस पेज भरने चाहिए, इससे ऊपर पेज भर के आओगे तो आपके मार्क्स कम ही होंगे, बढ़ेंगे नहीं।
ठीक है, तो साढ़े बाईस के में क्या करना है, सेम क्वेश्चन की व्हाट इज Entrepreneurship, उसमें क्या करना है, पहले, अ, उसका basic definition according to author, then अपने हिसाब से मीनिंग, पांच कैरेक्टर, पांच इंपॉर्टेंस, पांच ऑब्जेक्टिव, और ये, और ये इकोनॉमी में कैसे हेल्प करता है, दो तीन पॉइंट उसके लिख दिए, बहुत हैं। ठीक है, अब सर आपने ये तो बता दिया कि इसको अटेम्प्ट कैसे करना है, लेकिन आपने स्टार्टिंग में बोला था कि तीन यूनिट कर लो बहुत है, सर वो कैसे, बस हमें ये बता दो। चलो वो भी बता देते हैं। अब एक बात जानो कि आपके पास पांच क्वेश्चन है, ठीक है, उन पांच क्वेश्चन में क्या स-, अ, सही क्या कि सारे क्वेश्चन आपके, अ, फिफ्थ यूनिट में से आएंगे, फिफ्थ या फोर्थ यूनिट में से आएंगे, हाँ या ना? नो सर। पांच में से हंड्रेड एंड वन परसेंट दो क्वेश्चन जो हैं वो आपकी पहली तीन यूनिट, अ, यूनिट में से फंसेंगे, हाँ या ना? सर हाँ, फंसने तो चाहिए और वो फंसेंगे। ठीक है, अगर आपके तीन यूनिट कवर हैं तो आप वो, अ, वो दो क्वेश्चन कर लोगे। ठीक है, सेम गोज विद फिफ्टीन, तीन क्वेश्चन है तो इसमें से एक ना एक क्वेश्चन जो फर्स्ट की आपके थ्री, अ, यूनिट है उसमें से फंसेगा, हाँ या ना? हाँ जी सर, फंसना तो चाहिए। तो इसमें से ही आपका पंद्रह मार्क्स क्वेश्चन का, अ, कवर हो गया। सेम गोज विद two point, twenty two point five, इसमें आपके पांच क्वेश्चन आएंगे, पांच में से आपको बस दो करने हैं। उन दो क्वेश्चन जो आएंगे, जो वो दो क्वेश्चन आएंगे, वो क्वेश्चंस आपकी पहली तीन यूनिट में से फंसेंगे, हाँ या ना? सर फंसेंगे, क्योंकि सीसीएस आपके सारे क्वेश्चन फोर्थ या फिफ्थ यूनिट में से नहीं देगा, ये बात जान लो। तो इतने डरने की जरूरत नहीं है, खाली बस अपनी तीन यूनिट ऐसी पक्की कर लो कि कोई कहीं से भी क्वेश्चन पूछे तुम करके आ जाओ। ठीक है, उसके बाद जो फोर्थ और फिफ्थ है उसको बस ऊपर ऊपर से पढ़ लो तो बहुत है। बात समझ में आ गई? हाँ जी सर आ गई। अब क्या डर लग रहा है? नहीं लग रहा, ठीक है। अभी क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपकी यूनिट थ्री ऑफ Entrepreneurship गिवन है, उसको जाकर रिवाइज करो। उसके बस आप एक या फिर दो क्वेश्चन हर एक के कर लेना, बहुत है, आपकी तीन यूनिट एंटरप्रेन्योर की कवर हो जाएंगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपकी Entrepreneurship की फिफ्थ यूनिट कवर करूंगा और फोर्थ यूनिट के जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो मैं कवर कर दूंगा। आपका एंटरप्रेन्योर खत्म हो जाएगा। हाँ जी सर हो जाएगा। सर बाकी सब्जेक्ट का क्या हुआ? थमो बेटा, आज आपका एंटरप्रेन्योर खत्म हो जाएगा। दूसरा, जब आपके पेपर्स आएंगे ना, पेपर से पहले मैं आपके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस मैं आपके, आपके साथ सॉल्व करूंगा और वीडियोस उसकी भी आ जाएंगी। ठीक है, डरने की जरूरत नहीं है, बस College Tutor पे बने रहो, हमारी वीडियो देखते रहो, आपका सेमेस्टर इस बार भी पार हम करा देंगे। ओके गाइस, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe करें। प्लीज गाइस लाइक और शेयर, ये हमारी फीस है तो इसको पे कर दिया करो, हमको अंदर से मोटिवेशन आती है कि हम और वीडियोस बनाएं। Okay okay sir, so keep learning, tata, bye bye.